नमस्कार दोस्तों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं अभिषेक चौहान और आप देख रहे हैं UP scholarship से जुड़ी हुई आ, सारी अपडेट्स। तो आज की अपडेट जो है, नई नई अपडेट जो मैं आपको बता दूं तो आज जो है scholarship आना स्टार्ट हो चुकी है। कुछ बच्चों की scholarship आई है। आज मेरे पास कम से भी कम सात से आठ कमेंट्स ऐसे आए हैं जिनमें साफ साफ बच्चे बता रहे हैं कि उनकी scholarship जो है वो उनके अकाउंट में क्रेडिट हो रही है डे बाय डे। तो वो उस बारे में हम बात करेंगे। बाकी बहुत सी चीज़ें हैं वो मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये रहेगी कि वीडियो को ला, लास्ट तक देखिएगा। ये जितने भी आपकी प्रॉब्लम है ना, इन सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लगभग लगभग इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। बाकी बहुत से बच्चे के क्वेश्चन आंसर मैंने अभी अभी मैं आपको दिखाऊं तो मैंने इस वीडियो में मैंने सोचा कि चलो एक्टिव हो जाता हूं। ये जो वीडियो आप देख रहे हो फिलहाल, इस वीडियो पे मैंने अभी अभी बात की है मेरे जो scholarship डिपार्टमेंट के आदमी हैं जिनसे मैं बात करता रहता हूँ रेगुलर, उनसे डायरेक्ट मैंने पूछा है। तो ये वीडियो मैं अगली वीडियो में पोस्ट करूँगा और ये वीडियो आपके लिए देखनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसमें आपको पता चल जाएगा कि क्या परेशानी जो है बच्चे फेस कर रहे हैं, क्या उसका सॉल्यूशन है। एक बहुत ही ऑफिशियल आदमी की तरफ से पूरे यूट्यूब पे कोई वीडियो ऐसी नहीं होगी जिसमें इसके बारे में बताया गया हो। बाकी चलिए अब प्रॉब्लम के बारे में बात कर लेते हैं। और मुझे उम्मीद ये है कि जिस वीडियो जो ये वीडियो मैं कर रहा हूँ इसमें आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो है वो हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा, बस आपको एंड तक देखनी है। तो भाई सबसे पहली बात जो आ रही है, भाई मेरा करेक्शन एडिट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, प्लीज़ बताओ मैं क्या करूं। तो देखो ऐसा है, करेक्शन एडिट का ऑप्शन कुछ ही चीज़ों के लिए आता है। ये आपको बात समझनी होगी कि एडिट का ऑप्शन पूरे फॉर्म के लिए नहीं आता। ये किसके लिए आएगा? आपके मार्क्स के लिए आएगा। कुछ स्टेटस ऐसे होंगे जहाँ पे आपने देखा होगा कि जहाँ जब बच्चा फॉर्म भर रहा था तो वहाँ पे लिखना था पास फेल और पास फेल या promoted with marks, without marks promoted, ऐसा RESULT नॉट डिक्लेयर्ड, ऐसी कोई स्थिति में तो बच्चे के पास ऑप्शन है कि यहाँ आके अपने मार्क्स वगैरह चेंज कर सकता है। इसीलिए कुछ ही चीज़ें खुली हुई हैं, ठीक है। तो अभी तो आपको कोई चक्कर में पड़ने वाली ज़रूरत है नहीं, इसका आंसर जो है वो यही है। अब बात करते हैं, भाई मेरा करेक्शन एडिट का ऑप्शन नहीं आ रहा, प्लीज़ बताओ। ये दोनों दोनों कमेंट जो हैं ये सेम है और इनका आंसर यही है कि आपको कुछ ही चीज़ें एडिट होंगी, बाकी सारा फॉर्म जो है एडिट नहीं होता। फॉर्म में करेक्शन नहीं दिख रहा, नहीं दिख रहा तो आपके फॉर्म में करेक्शन नहीं होगा, वहाँ से वेरीफाई हो चुकी होंगी चीज़ें। अगर वेरीफाई वेरिफिकेशन आपको मतलब करेक्शन आपको दिखेगा तो आप वेरिफिकेशन उसका करिए, एक बार चेक करिए वो चीज़ें सही है नहीं है। अगर कुछ भी चीज़ें आपको गलत दिखाई दे रही हैं, अभी आपके पास ऑप्शन ये है कि वो अपना फॉर्म लेकर और अपने कॉलेज में जमा कर दीजिए कि ये करेक्शन हमारा होना है, ठीक है जी। मार्क्स RESULT मिसमैच दिखा रहा है, और इसे सही कैसे करें। तो भाई अगर RESULT मिसमैच दिखा रहा है तो दूसरा आप अपना जो मार्क्स हैं वो अभी एडिट कर सकते हैं आप, क्योंकि मेरा जितना एक्सपीरियंस है वो ये कहता है कि marks plus percentage plus फास पास और फेल का स्टेटस ये अभी एडिट हो सकता है अगर आप इसमें कोशिश करेंगे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम आते हैं तो बहुत से बच्चों के सवाल इनमें आपको मिल जाएगा। मेरा आधार से पैसा निकल जा रहा है पर UID and debit problem DBT problem दिखा रहा है। इसका आंसर हमारे एक दोस्त ने, राहुल ने, thank you so much Rahul भाई, इन्होंने आंसर इसका दे दिया है। और आंसर क्या है ये आप देख सकते हैं कि भाई अगर आप किसी के भी साथ ऐसी प्रॉब्लम चल रही है तो आपको सिंपल क्या करना है, बैंक में जाके बोलो एनपीसीआई से लिंक करना है, तभी मेरा भी सेम प्रॉब्लम जो है वो सोल्व हो गया है। अगर आपका आधार से पैसा नहीं निकल रहा, यूआईडी की कोई प्रॉब्लम है, तो जाके अपना एनपीसीआई से लिंक करा लो। बाकी अगली वीडियो में आप देख लीजिएगा और उसमें आपको मैं सारी चीज़ें बता दूंगा। बाकी अगर आपको मैं बताऊं तो टेलीग्राम पे एक चैनल है हमारा UP scholarship करके, UP scholarship अपडेट, इस पर दो हज़ार चार सौ पैंसठ लोग जो हैं वह जुड़े हुए हैं। यहाँ पे जितनी भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होती है वो मैं डाल देता हूँ, तो ये आपको बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें बता देंगे। अगर इसका लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक आपको प्राप्त हो जाएगा। बाकी अगर किसी के साथ ये प्रॉब्लम है तो अपने बैंक में जाओ, एनपीसीआई से लिंक करा लो अपने अकाउंट को, ताकि जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन टाइम से हो सके। अब मैं बात कर रहा था, आपको मैं बता रहा था कि scholarship किन की आ रही है, तो इसमें भी बिल्कुल क्लियर हो चुका है, सामने आ चुकी है बात। कॉलेज से फॉर्म फॉरवर्ड नहीं हुआ, क्या करें, तो आपको इस बारे में बात अपने कॉलेज में करनी चाहिए, आपके कॉलेज वाले ही इसका सॉल्यूशन जो है वो आपको दे सकेंगे। दूसरी बात क्या है, इलेवेंथ की scholarship आ गई है बाईस सौ बानवे रुपये, तो ये बहुत खुशखबरी वाली बात है। इक्कीस तारीख पहला महीना दो हज़ार तेईस ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट पे scholarship जो है वो आ गई थी, ये आप यहाँ देख सकते हैं। तो बहुत ही शानदार बात है बच्चों के लिए कि भाई उनकी scholarship जो है इलेवन ट्वेल्थ वालों की scholarship उनके अकाउंट में जा रही है। तो अगर आपकी नहीं आई, एक बार जाके अपना वो वाला अकाउंट चेक करें जिससे आपका आधार लिंक है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं डुप्लीकेट मोबाइल नंबर दिखा रहा है, प्लीज़ बताएं। डुप्लीकेट मोबाइल नंबर दिखा रहा है तो इसका इसका सिंपल सा रीज़न ये होता है कि आपका जो है अभी आपने अपना जैसे ही अपना मोबाइल नंबर उसमें आपने लगाया होगा तो आपके मोबाइल नंबर पे आपके भाई का या तो मोबाइल नंबर लग रहा हो या दो कोई भी चीज़ें मैच हो रही हैं, या तो आप दो भाई बहन हो जो UP scholarship भर रहे हैं या दो भाई भाई हो, तो उनकी वजह से ऐसा डुप्लीकेसी का प्रॉब्लम आ जाती है। बाकी ये क्वेश्चन मैं अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। नेक्स्ट वीडियो देखना बिल्कुल ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को ताकि और लोगों तक पता चले, ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सभी की scholarship आ सके। मैं ये कह रहा है मेरे में वेरीफाइड बैंक लिखा है और इवन यूआईडी से चेक करा एक्टिव स्टेटस आ रहा है, स्टिल यूआईडी डिसेबल और बेनिफिशरी क्रिएटेड शो कर रहा है, what about it. Actually क्या है ना भाई, इसमें ये हो सकता है, इसमें तो ये हो सकता है कि आपका जो है अपने अकाउंट में तो लगा दिया यूआईडी, तो आपकी जो क्रिएट हुई है ना बेनिफिशियरी, उसमें सिंपल सी बात इतनी है कि आपका आधार कार्ड जिसमें लगा होगा उस अकाउंट में आपकी scholarship जो है वो आ जाएगी। इसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। बाकी नेक्स्ट वीडियो जो है वो एक बहुत ही अच्छी वीडियो आने वाली है, जिसमें हमने बताया है कि भाई दो ऑफिसर्स के, मतलब एक जो हमारे ऑफिसर हैं उनका नाम तो मैंने आपको बताऊंगा नहीं, उनसे मेरी बात हुई है, उनकी रिकॉर्डिंग है मेरे पास, वो रिकॉर्डिंग मैं अगली वीडियो में आपको दिखा दूंगा। बाकी कुछ ये है कि bank name and IFSC code not related to each other, अगर ऐसी कुछ प्रॉब्लम आपके सामने आ रही है, आपके कुछ भी अकाउंट वो हो सकता है, मैं तो सबकी ही आपकी प्रॉब्लम ली है, तो अगर ऐसी कुछ प्रॉब्लम आपके सामने आ रही है तो इसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। अभी चेंज करने का ऑप्शन जो है करेक्शन का खुल रहा है, अगर करेक्शन आपके फॉर्म में होती है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं होती तो फिर आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिसमें भी आपकी आईडी लगी होगी ना, जिस बैंक में भी आपका आधार कार्ड लगा होगा, उस आधार कार्ड के बेस पे ही आपका पैसा जो है आपके अकाउंट में आ जाएगा, तो उसका बहुत ध्यान रखिए। मेरे में RESULT नॉट डिक्लेयर दिखा रहा है, अटेंडेंस जीरो परसेंट है, तो भाई ये चीज़ें जो है ये बैक एंड की प्रॉब्लम है, ये आपके कॉलेज की प्रॉब्लम है। आप जाएं अपने कॉलेज में बात करें और उन्हें बताएं कि जी मेरे ऐसे ऐसे प्रॉब्लम चल रही है, वो इसका कुछ ना कुछ सॉल्यूशन आपको निकाल के देंगे। और इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलता हूँ आपसे मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखें। अपना कुछ भी है, पहले तो मैं आपको बता दूं कि हमें बहुत सी जगह, अगर आपको कोई दिक्कत है तो मुझे इंस्टाग्राम पे आप किसी भी टाइम मुझे अपना भेज दीजिए, मुझे मतलब फॉलो करो ना करो पर अपना मैसेज भेज दीजिए, जो भी प्रॉब्लम होगी उसका सॉल्यूशन मैं आपको वहाँ बता दूंगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना बहुत सारा ध्यान रखें, खुश रहें। अगली वीडियो देखना ना भूलें क्योंकि अगली वीडियो पहले से ही रिकॉर्डेड है, उसमें सारे क्वेश्चंस के आंसर एक scholarship डिपार्टमेंट के ऑफिसर ने दिए हुए हैं। Bye bye, take care.